Welcome to AnecdoteStudyHub. मैं हूं अभिषेक और At a Glance Program के एक नए एपिसोड में आज का हमारा टॉपिक है अंगमी जापू फिज़ो। अंगमी जापू फिज़ो का जन्म 1904 में और इनकी मृत्यु 1990 में हुई थी। इनका जीवन काल 86 वर्षों तक रहा। ये नागालैंड की आज़ादी के आंदोलन के नेता थे। इनका नागालैंड से अच्छा खासा जुड़ाव था। Naga national council Naga national council के अध्यक्ष थे। भारत सरकार के खिलाफ सशस्त्र संघर्ष की शुरुआत की थी और शांति स्थापित करने के लिए अनेक नेताओं से भी इन्होंने बात की, उनसे मुलाकात की। बाद में बात नहीं बनने पर ये पूर्वी पाकिस्तान में चले गए, जिसे आज बांग्लादेश कहते हैं, और वहाँ से ये फिर लंदन चले गए और लंदन में लंदन चले गए और वहाँ जीवन के अंतिम 3 दशक वहीं गुजारे, लंदन में गुजारे, ब्रिटेन में ही गुजारे और वहीं उनकी मृत्यु भी हो जाती है 1990 ईस्वी में। अंत में देखेंगे एक अभ्यास प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन नग्गा नेशनल काउंसिल के अध्यक्ष थे? ताकि आप इसका जवाब भली भांति जानते हैं, लेकिन फिर भी आपको इसका जवाब हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। आपके ऑप्शन है A Angami Japu Fizo, B Rajiv Gandhi, C Indira Gandhi या फिर डी इनमें से कोई नहीं। आपको इसका जवाब हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपके पास जाती रहे। Thanks for watching, have a great day.